ये क्वेश्चन देखने में जितना बड़ा और कॉम्प्लिकेटेड या डिफिकल्ट लग रहा है, ये उतना ही सिंपल क्वेश्चन है। It says in the given figure you see the frame of a lampshade. तो ये एक lampshade है, सिलेंड्रिकल शेप का बना हुआ है। It is to be covered with a decorative cloth, और इसको हमने एक डेकोरेटिव क्लॉथ से कवर करना है, ठीक है, इसके आसपास कपड़ा लगाना है। The frame has a base diameter of 20 centimetre, तो डायमीटर हमें इसका गिवन है 20 सेंटीमीटर, ठीक है, तो ये पूरा डायमीटर 20 सेंटीमीटर हो गया। हाइट 30 सेंटीमीटर, हाइट हमें इसकी 30 सेंटीमीटर दे दी। A margin of 2.5 centimeter is to be given for folding it over the top and bottom of the frame. अब इसको हम समझते हैं अच्छे से। देखो ये मैं दोबारा से मान लो ये मैं lampshade क्विकली यहाँ पे बना लेता हूँ, ठीक है। ये मान लो मेरा lampshade है और इसको मुझे एक कपड़े से कवर करना है, और वो ये कह रहा है कि वो जो कपड़ा है वो 2.5 सेंटीमीटर्स इस साइड को एक्स्ट्रा है और 2.5 सेंटीमीटर्स का मार्जिन इस साइड पे भी है। हमें इसको पूरा कवर करना है, तो आप इसको चारों तरफ से कपड़े से कवर कर रहे हो और थोड़ा कपड़ा ऊपर को भी एक्स्ट्रा है और थोड़ा नीचे को भी एक्स्ट्रा है, ताकि फोल्ड कर सको दोनों तरफ से और इसको पूरा कवर कर सको, ठीक है। तो एक्चुअली ये कपड़ा जो है वो सिलेंड्रिकल शेप में ही इसके आसपास है, लेकिन 2.5 सेंटीमीटर्स इधर को एक्स्ट्रा है और 2.5 सेंटीमीटर्स इधर को एक्स्ट्रा है, ठीक है। टॉप एंड बॉटम उसमें मेंशन किया हुआ है, folding it over the top and bottom, तो हमने इसको फोल्ड करना है। जैसे आप इसको कंसिडर कर लो कि ये जैसे कपड़ा था ऐसे, तो इसको हमने 2.5 सेंटीमीटर्स एक्स्ट्रा ले लिया ताकि इसको हम ऐसे फोल्ड कर सके, ठीक है। तो 2.5 सेंटीमीटर्स ऊपर को एक्स्ट्रा चला गया और 2.5 सेंटीमीटर्स नीचे को एक्स्ट्रा चला गया। Find how much cloth is required to covering the lampshade. तो कहता है कि अब बताओ कि कितना क्लॉथ टोटल चाहिए होगा। तो अगर आप ढंग से देखो तो ये क्लॉथ हमने जो बिल्कुल गोल शेप में इसको कवर करने के लिए रखा, तो वो एक्चुअली यहाँ से लेके यहाँ तक चला गया, ठीक है। तो ये बड़ा वाला एक सिलेंडर बन गया मेरे पास। उस कपड़े का अगर मैं ढंग से देखूँ तो वो भी सिलेंड्रिकल शेप में आ गया, ठीक है। लेकिन उसकी हाइट कितनी हो गई, 30 सेंटीमीटर हाइट तो इसकी थी, 2.5 यहाँ एक्स्ट्रा आ गया और 2.5 यहाँ एक्स्ट्रा आ गया, तो टोटल हाइट उसकी कितनी होगी, 30 प्लस 2.5 प्लस 2.5। तो ये हाइट लेके डायमीटर सेम रहेगा क्योंकि जितना डायमीटर इसका है उतना ही कपड़े का डायमीटर होगा, तो डायमीटर मेरे पास उतना ही है 20 सेंटीमीटर्स। तो इन दोनों वैल्यूज़ को यूज़ करके मैं इसका कर्व्ड Surface Area निकाल लूँगा and that is the answer. Curved surface area ही क्यों निकालना है, क्योंकि ऊपर से तो कपड़ा खाली होगा तो ऊपर वाला एरिया नहीं चाहिए, नीचे से भी कपड़ा खाली होगा, ठीक है, ऊपर कोई कवर नहीं लगाया, नीचे कोई कवर नहीं लगाया, सिर्फ कपड़ा ऐसे राउंड शेप में है, तो सिर्फ कर्व्ड Surface Area निकालेंगे and that will be the answer. So जो क्लॉथ हम यूज़ कर रहे हैं उसकी टोटल लेंथ कितनी है, उसकी लेंथ हो गई 30 प्लस लेंथ बोलो या उसकी हाइट बोलो, ठीक है, 30 प्लस 2.5 प्लस 2.5, क्यों? क्योंकि 2.5 का मार्जिन दिया है टॉप पे और बॉटम पे, ठीक है। डायमीटर हमें ऑलरेडी गिवन है, डायमीटर कितना है, डायमीटर है 20 सेंटीमीटर्स, तो रेडियस निकाल लो यहाँ से, तो रेडियस कितना हो गया, डायमीटर का हाफ यानी कि 20 बाई टू यानी कि 10 सेंटीमीटर्स। हाइट कितनी हो गई, इसको भी कैलकुलेट कर लो, हाइट हो गई हमारी एक्चुअली 35 सेंटीमीटर्स, ठीक है। अब हम कर्व्ड Surface Area निकाल लेते हैं। So curved surface area of cloth, ठीक है, ये बेसिकली सिलेंडर शेप का ही है, और वो कितना आता है 2 पाई आर एच, तो 2 इंटू पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन, आर कितना है 10 और एच है 35, तो ये आ गया यहाँ पे 5, तो 5 into two is 10 into 10 is 100 and 22 is 2200 centimeter square is the answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.